भास का जीवन परिचय। नाटक के जनक महाकवि भास ने अपने जीवन परिचय के बारे में कोई स्पष्ट संकेत नहीं दिया है। फिर भी उनके संबंध में प्रचलित किंवदंतियाँ तथा उनकी रचनाओं के आधार पर थोड़ा बहुत परिचय देने का प्रयास किया जाता है। किंवदंतियों के आधार पर मान्यवर भास के संबंध में तीन किंवदंतियाँ प्रचलित है, जिनके आधार पर उनकी जाति आदि का सत्यापन होता है, जो इस प्रकार है। प्रथम, भास के संबंध में एक किंवदंती यह है कि वे जाति से धावक धोबी थे। ऐसा आचार्य मम्मट ने अपने काव्य प्रकाश में उल्लेखित किया है। द्वितीय, दूसरी दंत कथा उन्हें धोबी बतलाती है और उनका ही नाम घटकर्पर नामक कवि बतलाती है। घटकर्पर का नाम राजा विक्रमादित्य के नवरत्नों में भी आया है। तृतीय, तीसरी किंवदंती के आधार पर एक बार व्यास और भास कवि में प्रतिष्ठा के लिए झगड़ा हुआ और उन्होंने इसका निर्णय करने के लिए अपने ग्रंथ अग्नि को अर्पित कर दिए। कहा जाता है कि व्यास के ग्रंथों को अग्नि ने भस्म कर दिया, किंतु भास के नाटकों में से स्वप्न वासवदत्तम अग्नि में भस्म नहीं हो सका। संस्कृत विद्वान राजशेखर ने इसकी पुष्टि की है। अतः इससे स्पष्ट है कि भास की व्यास के समान प्राचीन एवं यशस्वी कवि हैं। भास की जाति। इन किंवदंतियों से यह स्पष्ट हो जाता है कि भास धोबी जाति के थे, क्योंकि प्राचीन समय में किसी ब्राह्मण विद्वान को धोबी कहना साधारण बात नहीं थी। प्राय देखने में यह आया है कि निम्न वर्ण के जो विद्वान लेखक संकोचवश अपनी जाति वंश आदि का उल्लेख करने की हिम्मत नहीं जुटा सके, उन सभी को चतुर समालोचकों ने किसी तरह खींचतान करके ब्राह्मण बनाने का असफल प्रयास किया है। इतिहास में ऐसे अनेक उदाहरण मिलते हैं, जबकि आचार्य मम्मट ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि वे जाति से धोबी थे। अतः भास को धोबी जाति का स्वीकार करने में हिचक नहीं होनी चाहिए और लिखित प्रमाण तथा किंवदंती में से किसी एक पर तो विश्वास करना ही चाहिए, निराधार कल्पनाओं पर नहीं। भास का निवास स्थान उत्तर भारत में माना जाता है। महाकवि भास उत्तर भारत के निवासी मालूम पड़ते हैं। इन्होंने अपने नाटकों में उत्तर भारत के प्रसिद्ध नगरों, नदियों, पर्वतों तथा रीति रिवाजों का बखूबी वर्णन किया है। उनकी चित्तवृत्ति अयोध्या, मथुरा तथा उज्जैन में विशेष रूप से रमी है। यही कारण है कि भास ने इन स्थानों का आँखों देखा वर्णन किया है, इसमें संदेह नहीं है। स्वप्न वासवदत्तम एवं बालचरितम में उनका भरत वाक्य ही इस बात की पुष्टि करता है। इमां सागर पर्यन्तां हिमवद विंध्य कुंडलानां महीमेकात्पत्रां राजसिंह प्रशास्तु नः। इस पद्य में हिमालय से लेकर विंध्याचल पर्वत तक फैली हुई पृथ्वी के एकछत्र शासन को की कामना की गई है। अतः स्पष्ट है कि वे उत्तर भारत के निवासी थे। राज्यसभा से संबंध। भास ने अपने ग्रंथों में राजप्रासाद, अंतःपुरों, अमात्यों, सेनादि का विस्तार से वर्णन किया है। इससे मालूम होता है कि इसका किसी राज्यसभा से गहरा संबंध था। विविध शास्त्रों में पारंगत। भास के नाटकों का अध्ययन करने पर यह ज्ञात होता है कि वे विविध शास्त्रों में पारंगत थे। उन्होंने वेद, इतिहास, पुराण, लोक कथा, धर्मशास्त्र, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र आदि शास्त्रों का गंभीर अध्ययन किया था। वे इसमें पूर्ण रूप से निष्णात थे। वे संभाषण कला में निपुण थे, साहित्य शास्त्र के अधिकारी विद्वान थे। भास का स्वभाव। भास स्वभाव से नम्र, विनोद प्रिय तथा व्युत्पन्नमति थे। मनुष्य स्वभाव तथा प्राकृतिक सौंदर्य के प्रेमी और पारखी महाकवि भास का पारिवारिक जीवन भी संभवतः सुखमय था। उनके नाटकों से उनकी आशावादिता तथा राष्ट्रीय भावना व्यक्त होती थी। वे हास्य प्रिय थे। भास का धर्म। भास वैष्णव धर्म के अनुयायी थे, क्योंकि राम तथा कृष्ण के चरित्रों में उनकी भक्ति उन्हें वैष्णव धर्मावलंबी सिद्ध करती है। वैदिक कर्मकांडों तथा देवताओं में उनकी परम आस्था थी। वे गाय के उपासक थे, ब्राह्मणों के प्रति श्रद्धा थी। अतः इन प्रमाणों से सिद्ध होता है कि भास जाति से धोबी, उत्तर भारत के निवासी, विविध शास्त्रों में पारंगत, वैष्णव धर्म को मानने वाले, स्वभाव से विनम्र, गो तथा पूज्य लोगों का आदर करने वाले नाटककार थे।